नमस्कार, आप देख रहे हैं टोटल न्यूज। बड़ी खबर का रुख करेंगे। BJP ने शुरू किया है गांव चलो गली चलो अभियान और दिल्ली bjp वीरेंद्र सचदेवा अध्यक्ष, bjp अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा शुरू करेंगे अभियान। नरेला के बख्तावरपुर स्थित ताजपुर गांव से शुरू करेंगे अभियान। गांव देहात में bjp रीति नीति के तहत करेगी प्रचार प्रसार। तो आपको जानकारी दे दें, bjp शुरुआत कर रही है इसकी अभियान की। दिल्ली के जो bjp के जो अध्यक्ष हैं वीरेंद्र सचदेवा, वो उसकी शुरुआत करने जा रहे हैं। बड़ी खबर आप तक पहुंचा दें, अभियान की शुरुआत होगी और bjp ने इसको गांव चलो गली चलो अभियान शुरू कर दिया है। इसके जरिए लोगों से जुड़ा जाएगा, अपनी बात को रखा जाएगा। नरेला के बख्तावरपुर स्थित ताजपुर गांव से अभियान की शुरुआत होगी। bjp इसकी शुरुआत करने जा रही है और गांव देहात में bjp रीति नीति के तहत जो है वो प्रचार प्रसार करेगी। आज से इसकी शुरुआत होगी और इस अभियान का नाम है गांव चलो गली चलो अभियान, जिससे एक एक व्यक्ति तक अपनी बात को रखा जाएगा और एक एक व्यक्ति तक पहुंचा जाएगा। रिया हमारी सहयोगी जुड़ी हुई है। रिया, एक नया अभियान शुरुआत होने जा रही है आज से और गांव चलो गली चलो, इसका क्या उद्देश्य है, किस उद्देश्य से, किस मोटिव को लेकर के ये लोगों से जुड़ा जाएगा जिसमें सचदेवा इसमें शामिल होंगे, इसका नेतृत्व करेंगे?
जी बिल्कुल, देखिए कंचन, जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि आगामी चुनाव जो है वो काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है और ऐसे में तमाम राजनीतिक दल चुनावों को लेकर प्रचार प्रसार में जुट चुके हैं। और अगर बात करें तो bjp की ओर से ये अभियान जो है जिसकी शुरुआत आज से की जा रही है, जिसका नाम है गांव चलो बूथ चलो। हालांकि इस अभियान में दिल्ली bjp जो है वो आज से इसकी शुरुआत करेगी। जिस तरीके से जानकारी दी गई उसमें ये कहा गया है कि नरेला विधानसभा से ताजपुर गाँव से जो इसकी शुरुआत है वो दिल्ली bjp के माध्यम से की जाएगी, जिसका नेतृत्व जो है दिल्ली bjp के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा करते नजर आएंगे। हालांकि अगर इस अभियान के बारे में बात करें तो पीएम नरेंद्र मोदी के आह्वान पर जो ये पूरा अभियान है वो चलाया जा रहा है, क्योंकि भाजपा का शुरुआत से ही संकल्प रहा है कि समग्र भारत यानी कि समग्र गांव का विकास, यानी कि गांव की जो नींव है उसको भी मजबूत होना बेहद ज्यादा जरूरी है। इस तरीके का जो संकल्प है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लिया गया था, जो कि pmmodi के नेतृत्व में है और उसी को देखते हुए अब इस अभियान की शुरुआत की जा रही है, जिसमें कि भाजपा के जो भी कार्यकर्ता होंगे और जो अलग-अलग बूथ के कार्यकर्ता होंगे विधानसभा में, जिस तरीके से देखेंगे कि सांसद हो या फिर जो विधायक हो, वो अलग-अलग जगहों पर गांव में जाकर वहां पर इस पूरे अभियान को करते नजर आएंगे। हालांकि इस अभियान के पीछे का उद्देश्य जो है वो यही है, क्योंकि जब भी किसी प्रकार के चुनाव होते हैं या फिर ऐसा कुछ होता है तो गांव एक बड़ी भूमिका अदा करता है। गांव और देहात जो है एक वहां की जो जनता है वो बड़ी भूमिका अदा करती है, क्योंकि bjp का ये कहना है कि जब वोटिंग की प्रक्रिया होती है तो उस दौरान पर अक्सर ये देखा जाता है कि शहरी मत और उसके अलावा जो गांव के मत हैं, यानी कि दोनों का ही प्रतिशत जो है वो बहुत बड़े अंतर से देखने को मिलता है। और अगर किसी सरकार की योजनाएं की अगर बात करें तो वो यही सुनिश्चित करती हैं कि गांव में, यानी कि जो कस्बे हैं, जो छोटे स्तर पर हैं, उतना उसमें कितना ज़्यादा विकास हुआ है, वो ही एक पार्टी की जो भी कार्यकाल की पूरी प्रक्रिया रही है, जितना भी कार्य किया है वो सुनिश्चित कराता है। तो इसीलिए ये दर्शाया जा रहा है कि bjp ने क्या कुछ काम किया है, क्या कुछ योजनाएं रही हैं, क्या वो गांव कस्बों तक पहुंच पाई हैं और अगर वो योजनाएं पहुंच पाई हैं तो उसे लेकर जनता का क्या कहना है। तो एक तरीके से bjp के माध्यम से चुनावी रण और रीति नीति जो भी गांव और कस्बों को लेकर रही हैं उनकी जानकारियां भी अब चुनावी हाल में ली जाएंगी। और उसके अलावा जो तमाम योजनाएं हैं प्रचार प्रसार के माध्यम से उनका भी जिक्र जो है वो गांव और देहात में, बूथ में जो भी अध्यक्ष होंगे, विधायक होंगे, सांसद होंगे, उनके माध्यम से अब किए जाएंगे। अब ये देखना होगा कि आखिर जिस तरीके से bjp का ये दावा है कि वोटिंग में जब चुनाव होते हैं तो उसमें गांव और देहात जो है उनका प्रतिशत होना बेहद जरूरी है, क्योंकि जिस तरीके से भारत के अगर बात करें तो पीएम नरेंद्र मोदी ने पहले ही अपने संकल्प में ये कहा था कि भारतीय जनता पार्टी शुरुआत से ही शहरी विकास के साथ साथ ग्रामीण विकास पर भी पूरा पूरा जोर दे रही है, इसलिए गांव का समग्र विकास होना बेहद जरूरी है। और इसी रण को लेते हुए, इसी नीति को लेते हुए आज से इस अभियान की शुरुआत हो रही है, जो कि नरेला के ताजपुर गांव से देखने को मिलेगी।
बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए रिया।